हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप जानेंगे कि अंग्रेजी में टाइम कैसे बताते हैं। पास्ट और टू के प्रयोग का कंफ्यूजन हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। AM और p.m का फुल फॉर्म क्या होता है, AM और p.m कैसे यूज़ करते हैं, 12 our clock time को 24 our clock time में कैसे बदलते हैं, ये आप इस वीडियो में जानेंगे। ऐसा टाइम हो रहा है जब हमें मिनट बताने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि एक बजे बजे है, दो बजे है, छः बजे है, बारह बजे है, को कहेंगे one o'clock, two o'clock, six o'clock, twelve o'clock. अब अगर ऐसी कंडीशन आ गई हो जिसमें कुछ घंटा भी और कुछ मिनट भी हो, तब हम पास्ट का यूज़ करेंगे। और पास्ट का मतलब होता है भूतकाल। जैसे कि पाँच बजकर बीस मिनट हो चुके हैं का मतलब है मतलब बीत चुके हैं, तब हम पास्ट का यूज़ करेंगे। और जैसे कि और ये बात हमें याद रखनी है कि पाँच बजकर बीस मिनट हो चुके हैं यानी बीत चुका है, तो हमें पास्ट का यूज़ करना है, क्योंकि पास्ट का मतलब होता है भूतकाल। यहाँ पे एक और बात याद करने की है कि हम हिंदी में क्या करते हैं कि पहले आवर बोलते हैं और फिर मिनट बोलते हैं, पर इंग्लिश में थोड़ा उल्टा हो जाता है कि हम पहले मिनट बोल देते हैं और उसके बाद आवर बोलते हैं। जैसे कि हमें मिनट और आवर के बीच में पास लगा देना है। जैसे कि पाँच बजकर बीस मिनट हुए हैं वो कहेंगे ट्वेंटी पास्ट फाइव। ग्यारह बजकर चालीस मिनट हुए हैं को कहेंगे फोर्टी पास्ट इलेवन, और आठ बजकर तीस मिनट हुए हैं को कहेंगे थर्टी पास्ट एट। और आठ बजकर तीस मिनट हुए हैं को हम हाफ पास्ट एट भी कह सकते हैं, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और साठ का आधा तीस होता है, इसलिए हम हाफ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आठ बजकर तीस मिनट हुए हैं को कहेंगे हाफ पास्ट एट। और छः बजकर पंद्रह मिनट हुए हैं को कहेंगे फिफ्टीन पास्ट सिक्स, और क्वार्टर पास्ट सिक्स भी हम छः बजकर पंद्रह मिनट हुए हैं को कह सकते हैं, क्योंकि साठ का वन बाई फोर होता है पंद्रह, इसलिए हम फिफ्टीन पास्ट सिक्स और क्वार्टर पास्ट सिक्स दोनों कह सकते हैं।
अब यहाँ पे एक और कंडीशन है, जैसे कि हम हिंदी में कहते हैं कि अभी पाँच बजने में बीस मिनट बाकी है तो उसमें हम टू का यूज़ करेंगे। जहाँ पे अभी हम पास्ट का यूज़ कर रहे थे, वहाँ पे अब हम टू का यूज़ करेंगे और इस कंडीशन में हम पास्ट का यूज़ नहीं कर सकते जब बाकी होता है तो। जैसे कि पाँच बजने में बीस मिनट बाकी है, वो कहेंगे ट्वेंटी टू फाइव। दस बजने में आठ मिनट बाकी है, वो कहेंगे एट टू टेन। ग्यारह बजने में पंद्रह मिनट बाकी है तो कहेंगे फिफ्टीन टू इलेवन या क्वार्टर टू इलेवन। मैंने आपको बताया था कि क्वार्टर का भी यूज़ कर सकते हैं। नौ बजने में तीस मिनट बाकी है को कहेंगे थर्टी टू नाइन या हाफ टू नाइन। मैंने आपको बताया था कि हाफ का भी यूज़ कर सकते हैं। इंग्लिश में हम ए एम और पी एम का भी कभी कभी यूज़ करते हैं। तो ए एम का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है एंटी मेरिडियम और ए एम मतलब दोपहर से पहले के समय को कहते हैं। और पी एम का मत, फुल फॉर्म होता है पोस्ट मेरिडियम और पी एम को हम दोपहर के बाद के समय को हम पी एम कहते हैं। और नून का इस वाले टेबल को आपके सारे डाउट ख़त्म हो जाएँगे। तो रात के ग्यारह बजकर फिफ्टी नाइन मिनट को हम कहेंगे eleven fifty nine P M और जैसे ही एक मिनट बाद यानी रात के बारह बजे को हो जाएगा ट्वेल्व ए एम। फिर ऐसे ही रात के तीन बजे को हो जाएगा थ्री ए एम। फिर सुबह के छः बजे को हो जाएगा सिक्स ए एम। ऐसे ही चलता रहेगा। फिर सुबह दिन के ग्यारह बजकर फिफ्टी नाइन मिनट को हो जाएगा eleven fifty nine A M. पर जैसे ही एक मिनट बाद दोपहर के बारह बजे को हो जाएगा ट्वेल्व पी एम। फिर दोपहर के तीन बजे को हो जाएगा थ्री पी एम। ऐसे ही चलता रहेगा। और फिर रात के ग्यारह बजकर फिफ्टी नाइन मिनट को रहेगा eleven fifty nine P M और फिर एक मिनट बाद ए एम हो जाएगा। तो हमने एक साइकिल कंप्लीट कर ली। तो जैसे कि कहीं कहीं पे हम देखते हैं कि ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक का भी यूज़ होता है, तो इस टेबल से आपको सब पता चल जाएगा कि ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक मतलब ट्वेल्व आवर क्लॉक टाइम को twenty four hour clock time में कैसे चेंज करते हैं। तो ट्वेल्व आवर क्लॉक टाइम को twenty four hour clock time में बदलने के लिए वन पी एम से eleven fifty nine P M में ट्वेल्व ऐड करते हैं। ए एम में हमें कुछ भी नहीं करना होता है। जैसे कि आप समझिए कि जैसे कि eleven fifty nine P M हो रहे हैं तो अब हमें इसमें ट्वेल्व ऐड करना पड़ेगा, ट्वेल्व आवर्स ऐड करने पड़ेंगे, तो हो जाएगा twenty three hour fifty nine minute. तो अब ट्वेल्व ए एम हो रहे हैं तो अब हमें इसमें कुछ, अब हम इसमें ट्वेल्व ए एम के लिए एक स्पेशल केस है। ट्वेल्व ए एम को हम ट्वेंटी फोर आवर या ज़ीरो ज़ीरो आवर्स कह सकते हैं। फिर थ्री ए एम, तो थ्री ए एम में हम थ्री आवर्स ही कर देंगे क्योंकि हम कुछ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। सिक्स ए एम हो रहा है तो सिक्स आवर्स हो जाएगा, टेन ए एम हो रहा है तो टेन आवर्स हो जाएगा, ऐसे ही चलता रहेगा। फिर ट्वेल्व पी एम पे भी हमें कुछ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। पर जैसे ही आ, जैसे ही वन पी एम हो जाएगा तब हमें जोड़ना पड़ेगा ट्वेल्व, तो हो जाएगा थर्टीन आवर्स। फिर जैसे ही थ्री पी एम होगा तो fifteen hours, six P M होगा तो एटीन आवर, इलेवन पी एम होगा तो ट्वेंटी थ्री आवर, और जैसे ही eleven fifty nine P M होगा तो twenty three hour fifty nine minutes. So thanks for watching this video. Please like, share and subscribe our channel. Bye.